हरियाणा के जींद में पत्रकार वार्ता के दौरान सोनिया दुहन ने सरकार को आड़े हाथों लेते हुए बेटियों के यौन उत्पीड़न मामले में स्पष्टीकरण मांगा। उन्होंने इस मामले में सीबीआई जांच की मांग की। केंद्र सरकार से आह्वान करते हुए उन्होंने कहा कि इस पूरे मामले में ढिलाई बरती गई और उचित कार्रवाई नहीं की जा रही। उन्होंने कहा कि इस घटना ने शिक्षा जगत ही नहीं, हरियाणा को भी शर्मसार किया है। जींद जिले के एक सरकारी स्कूल में 50 से ज्यादा नाबालिग छात्राओं का स्कूल के प्रिंसिपल द्वारा यौन उत्पीड़न किया गया, जो कि बेहद शर्मनाक मामला है।
अगर आ, मैं एक एफआईआर मैं महिला आयोग की चेयरमैन होती तो मैं सिर्फ़ इसको रेफर करने तक चुप्पी ना खींचती। मैं इस मामले की तह तक जाके मैं सुनिश्चित करती कि उन बेटियों को न्याय मिला है, क्योंकि ये बहुत पता नहीं किन अनगिनत दर्दों से ये बेटियाँ गुजरी होंगी। आप सोच के देखिए कि हमारी बेटी के साथ, मेरे घर में अगर मेरी बेटी के साथ ऐसा हो तो मैं उस आदमी को बीच में से चीर दूँ, फाड़ दूँ, ऐसा मन करता है तो क्या किस हद तक गई होंगी? क्या मेरा एक कंप्लेंट को साइन करके एक डिपार्टमेंट को रेफर कर देना ही मेरा काम नहीं है? उस मामले को सॉल्व करना मेरा काम है। इसीलिए किसी को उस पोस्ट पे बिठाया जाता है। पूरी तरह से नाकाम फेल साबित हुई है महिला आयोग की जो ये चेयरमैन है।
प्रेस वार्ता बुलाई क्या विषय है?
आ, पहले तो आप सब लोग साथियों का मीडिया के जितने भी साथी आज आप लोग यहाँ मेरे बुलावे पे पहुँचे हैं आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ आने के लिए। अक्सर आप पिछले बहुत सारे दिनों से देख रहे हैं हरियाणा में जो घटनाएँ हो रही हैं खासकर बेटियों के लिए जो घटना हो रही है और आपके निकटवर्ती उचाना में भी एक बहुत बड़ी घटना हुई है। इसी को लेके आज आप लोगों के माध्यम से रूबरू होने के लिए मैंने आप लोगों को यहाँ आमंत्रित किया है। आप लोगों के पहुँचने का बहुत धन्यवाद। आप लोग देख रहे हैं कि अगर मैं पीछे जाऊँ एक छोटी सी चीज़ों में अगर हम पीछे से शुरू करते हैं, वही पानीपत, जिस पानीपत में हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक नारा दिया था, बेटी को बचाओ और बेटी को पढ़ाओ। उसी पानीपत में घर में घुस के तीन बच्चियों के साथ एक गैंग रेप हुआ है। क्या इस तरीके की घटना हर रोज हमारे सामने आती रहेंगी? आप अभी देखिए उचाना में एक प्रिंसिपल प्रिंसिपल हम किसे मानते हैं? एक शिक्षा का मंदिर, उस मंदिर का भगवान या उसका हेड देवता जिसको हम कह सकते हैं। एक प्रिंसिपल इस तरीके की घिनौनी हरकतें करता है, इंसानियत को शर्मसार करने वाली हरकतें करता है और हैरानी करने वाली बात यह है कि ये हल्का हमारे उप मुख्यमंत्री साहब का हल्का है, उचाना। आज तक उनकी तरफ़ से कोई स्टेटमेंट नहीं आई। आज तक खट्टर साहब ने कोई बात नहीं बोली, लेकिन वो बोलेंगे भी किस मुँह से? क्योंकि उन्होंने ही तो ये बात का एग्ज़ाम्पल सेट किया है कि तुम जो मर्ज़ी करो, खासकर बेटियों को तुम जानवरों की तरह ट्रीट करो, तुम जानवरों जैसा बेटियों के साथ बर्ताव करो, मैं बैठा हूँ, मैं बचा लूँगा। अगर मैं एक संदीप सिंह को, एक छेड़छाड़ मंत्री को बचा सकता हूँ तो मैं किसी को भी बचा लूँगा। हम माननीय मुख्यमंत्री साहब से एक मैसेज चाहते थे कि हम बेटियों, जिस बेटी के ऊपर उन्होंने सत्ता पाई, जिन बेटियों से वोट पाकर उन्होंने सत्ता पाई, महिलाओं से वोट पाकर सत्ता पाई, हम चाह रहे थे कि हमें बचाया जाएगा, हमारी सुरक्षा को सुनिश्चित किया जाएगा, हमें पढ़ाया जाएगा। लेकिन ना तो हमें पढ़ाया गया, ना ही हमें बचाया गया। बचाया किन्हें जाता है? उन हैवानों को बचाया जाता है जो हमारे साथ इस तरीके की हरकतें करते हैं। इकतीस अगस्त को आपके ही निकटवर्ती उचाना में पंद्रह बेटियों ने उनके स्कूल के प्रिंसिपल के खिलाफ एक लेटर लिखा, प्रधानमंत्री राष्ट्रपति महिला आयोग। और उस पे वो लेटर उनके पास, महिला आयोग के पास मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग तेरह सितंबर को पहुँचता है। चौदह सितंबर को महिला आयोग उस लेटर को भेज देता है, जो भी कंसर्न महकमे थे, जैसे कि पुलिस महकमा, उनका एजुकेशन महकमा, इस तरीके के सारे महकमों में भेज देता है। और इंटरनल एक कार्रवाई शुरू होती है और वो कार्रवाई डेढ़ महीने तक चलती है। और उस डेढ़ महीने में इस प्रिंसिपल को, इस हैवान को पूरा समय दिया जाता है कि वो अपने इस मामले को दबा ले किसी तरीके से और इन, इस मामले को रफा दफ़ा कर ले। उसी के तहत वही प्रिंसिपल 25 अक्टूबर को उन बेटियों में से लगभग 50 बेटियों को लेके वो अमृतसर जाता है, टूर लेके जाता है। जब इंटरनल महकमे में कार्रवाई चल रही थी तो वो टूर लेके गया कैसे? किसने उनको परमिशन दी? और बाकी स्टाफ गया कैसे उनके साथ? बिना परमिशन के क्या एक प्रिंसिपल इतनी बड़ी तोप हो गया कि उसका जो मन हो गया वो कर लिया? पचास पचास बेटियों को वो बिना किसी परमिशन के लड़कियों को लेके वो टूर पे गया कैसे? और तीन तीन दिन तक उनको वहाँ पे रखता है। जिसके ऊपर ऑलरेडी ऐसी कार्रवाई चल रही है, ऐसी एक छानबीन चल रही है, वो किस तरीके से उन बेटियों को लेके चला गया? जब सरकार को ये सुनिश्चित हो गया, महकमे को ये पता चल गया कि ये बेटियाँ अब कन्विंस नहीं हो रही हैं, चाहे इनको अमृतसर लेके कन्विंस किया जाए, इनके ऊपर जो भी प्रेशर बनाया जाए, आखिरी में डेढ़ महीने बाद पुलिस एफआईआर दर्ज करती है। क्या ये बहुत बड़ा सवाल या निशान नहीं है? आप लोगों ने देखा है, मैं तो धन्यवाद करूँगी मीडिया के साथियों का कि ये मामला नहीं तो दब जाता पूरी तरह अगर आप लोग सामने ना आते। आप लोगों को धन्यवाद है, आप लोगों को साधुवाद है कि आप लोग सामने आए और सही में जो चौथा स्तंभ आप, हम आप लोगों को समझते हैं या बोलते हैं, आप लोगों ने उसे निभाया, इस मामले को सामने लाया। जब 27 अक्टूबर को ये तय हो गया, ये समझ में आ गई सरकार को कि ये मामला अब दबने वाला है नहीं, ये इतनी तूल पकड़ चुका है, इतना इस मामले में सारी चीज़ें प्रेशर आ चुका है, लोगों का प्रेशर आ चुका है, तो एफआईआर रजिस्टर करी गई।
अभी तक भी क्या कार्रवाई हुई है? पोस्को एक्ट के अंडर ये मामला, ये एफआईआर हुई है, लेकिन अभी तक हुआ क्या है? अभी भी उसे पूरा आ, क्या बोलते हैं दबाने की कोशिश की जा रही है। कुछ सूत्रों के माध्यम से मुझे तो ये भी पता चला गया चला है कि सर आ, पुलिस ने दोबारा से ये बोला है कि दोबारा से जांच करो, दोबारा से पूछो। जब एक के इतनी बच्चियों के बयान हो चुके हैं, जज के सामने बयान हो चुके हैं, तब भी पुलिस महकमा अपनी उस बात से सेटिस्फाइड नहीं है। आप लोगों के माध्यम से ही मैंने मुझे पता चला है कि कुछ बच्चियां सुसाइड तक कर चुकी हैं। सुसाइड होने के बावजूद ये इतना असंवेदनशील मामला है कि बच्चियों की सुसाइडल भी गाय भैंस जैसा नजर आता है। क्या हम लोग जानवर हो गए इस प्रदेश में या इस देश में कि हमारी आवाज सुनने वाला कोई नहीं बचा है, पहुंचा है? और जो इसमें सामाजिक संगठन और जो खापें इस लड़ाई को उठा रही हैं, मैं धन्यवाद देती हूं कि ये वही खापें हैं जिनको सरकारें बदनाम करती हैं ऑनर किलिंग करने के लिए। ये वही खापें हैं जो आज हम बेटियों की सुरक्षा के लिए, आज हमारी सेफ्टी के लिए सामने आ रही हैं। और मैं एक बेटी होने के नाते से, क्योंकि मैं इसी सिस्टम से आती हूँ, इसी हरियाणा से आती हूँ, यहीं पढ़ लिख के गई हूँ, आप अगर इसके तह में जाएंगे, हर स्कूल में, हर स्कूल में ऐसे मामले मिलेंगे। सबसे बड़ी बात, गर्ल्स स्कूल में मेल प्रिंसिपल था ही क्यों? भाई ऐसे अनगिनत तो स्कूल हैं और छह साल से मेल प्रिंसिपल है वहां पे। भी एक क्या छह साल में उसने पचास बेटियों पे ही बस करी होगी? कितनी सैकड़ों बेटियां होंगी, क्योंकि वो तो हवस का पुजारी हो चुका है, उसे तो हर रोज एक नई लड़की पे उसकी नजर होती थी। तो वो किस हद तक जाके रुका होगा, हमारे सोचने वाली बात है। आप लोग यहाँ आए, आप लोगों का धन्यवाद। और इस आंदोलन को, इस बात को, इस न्याय की लड़ाई को हमारा पॉलिटिकल हाथ तो जी पूरी तरह से है। आप देखिए कि डेढ़ डेढ़ महीने का अगर आपको टाइम दिया जाता है डिपार्टमेंट की तरफ से, सबसे बड़ा सवालिया निशान तो शिक्षा डिपार्टमेंट, शिक्षा मंत्रालय पे है। दूसरा सबसे बड़ा सवालिया निशान आ, क्या बोलते हैं, यहाँ की महिला बाल कल्याण मंत्री के ऊपर है कि वो आज तक नहीं बोली हैं। और अगर पॉलिटिकल बैकअप ना होता तो डेढ़ महीने का आपको और मुझे समय मिलेगा क्या? ऐसी घिनौनी हरकत अगर आप जैसा कोई या मेरे जैसा कोई आम आदमी कर देगा, एक मिनट भी नहीं मिलेगा। क्योंकि प्रावधान तो यही है कि किसी भी महिला के साथ अगर कुछ बुरा हुआ है, इस तरीके का हुआ है, और स्पेशली वो तो माइनर बच्चियां हैं, पोस्को एक्ट के अंडर मुकदमा दायर होना था, वो तो पहले गिरफ्तारी होनी थी, बाद में बाकी सारी चीजें कुछ होनी थी। लेकिन आपको डेढ़ महीने का समय दिया गया कि आप अपने आप को बचाइए, सबूतों को खत्म कीजिए, जैसे ब्रजभूषण शरण को और संदीप सिंह को, इस छेड़छाड़ मंत्री को समय दिया गया था, उसी तरीके से इस प्रिंसिपल को भी समय दिया गया पूरा पूरा।
मेन
एक पद्मावती ने अपनी इज़्ज़त को बचाने के लिए अपने आप को बहुत सारी महिलाओं के साथ आग के हवाले कर दिया था। क्या हम लोगों को भी प्रधानमंत्री मोदी जी से और माननीय राष्ट्रपति जी से या माननीय न्यायालय से लेटर लिख के आत्मदाह की परमिशन ले लेनी चाहिए? क्योंकि इज़्ज़त तो अब हमारी बची नहीं है। हम तो भेड़ बकरियाँ हो गए हैं जिसको जहाँ चाहा, जिस तरीके से चाहा, जो मर्ज़ी चाहा जिस इंसान ने कर दिया हमारे साथ। या हम लोग सामने आके लड़ाई लड़ें, वो भी हमारे माँ बाप हमें ये कह देते हैं कि भाई नहीं, तुम चुप बैठो। और मैं ये कह रही हूँ, ये पचास बच्चियों का मामला नहीं है। आप इसके तह तक जाना, ये इतनी बच्चियों का मामला मिलेगा जिस स्कूल की 2000 बच्चियों की स्ट्रेंथ थी, वहाँ 800 ड्रॉप आउट्स हुए कैसे? बड़ी सोचने वाली बात है मतलब 50 तो सामने आई हैं, पता नहीं कितनी बच्चियाँ हैं, क्योंकि हमारे बड़े बुज़ुर्ग हमें ये बात कह के चुप करा देते हैं, बेटे चुप हो जा, आगे रिश्ता नहीं होगा, आगे शादी नहीं होएगी कहीं पे। तो हम कब तक इस शादी के डर से कि हमारी कहीं और शादी नहीं होगी, कब तक इस डर से यहाँ पे चुपचाप बैठे रहें और ऐसे हैवानों का शिकार होते रहे? कहने को तो ये कहा जाता है कि शिकायत पेटी रखी हुई है कमेटी बनाई हुई है। मुझे एक स्कूल गिनवा दीजिए या एक महकमा गिनवा दीजिए जहाँ महिलाओं के लिए जो ये शिकायत पेटियाँ हैं, ये जो रखी गई हैं, ये कहीं पे भी एक्टिव हो। इतने अड़तालीस के आसपास स्कूल बंद हो चुके हैं और जो स्कूल बचे हुए हैं उनको भी सरकार पूरी तरह से बंद करने की प्रयास कर रही है। मैं सरकार से हाथ जोड़ के विनती करती हूँ, ऐसे प्रयास ना करे सरकार। हमें वैसे ही आप बता दो कि कहाँ से जहर उठाना है, हम उठा के वैसे ही खा लेंगे, वैसे ही मर जाएँगे, हमें भेड़ बकरियाँ मत बनाओ। हम उस जमाने में पीछे चले गए जहाँ हमने पर्दा प्रथा को शुरू किया था, अपनी इज़्ज़त को बचाने के लिए हमने घूंघट निकालने शुरू करे थे। आज हम उसी जमाने में वापस जा रहे हैं। वहाँ कुछ और लोगों ने, जिनको हमारी जो ये बीजेपी की सरकार है, हमारे जो ये माननीय मुख्यमंत्री हैं या माननीय बाकी सेंटर की सरकार है, धर्म के नाम पे ये बता देती है कि उन्होंने हमारे साथ बुरा किया। मैं इस सरकार से पूछना चाहती हूँ, ये तो सनातनियों की सरकार है, ये तो वो सरकार है जिस धर्म से हम सब लोग आते हैं, तो हमारी सेफ्टी क्यों नहीं है? या महिलाओं का कोई धर्म नहीं है? महिलाओं का धर्म ये रह गया है या बेटियों का धर्म ये रह गया है कि हम भेड़ बकरियाँ हैं, या हमारे से आ, हम पैदा हों और हम मर जाएँ, उसके बीच में हमारी सुध लेने वाला कोई नहीं है, हमें पैदा करने वाला, और बहुत सारी तो हमसे में से पैदा भी नहीं हो पाती है। मैं तो वो सही में फिर ये जो फासला है हरियाणा में, जो बेटे और बेटी का जो ये रेशो इतना कम है, जो इतना बड़ा फासला है, मैं तो उन माँ बाप को समझदार मानती हूँ जो अपनी बेटी को पैदा होने से पहले ही मार देते हैं, क्योंकि पैदा होके करें क्या हम ये सारी चीजें। भाई स्कूल में हम सेफ नहीं है, कॉलेज में हम सेफ नहीं है, बसों में हम सेफ नहीं है, महकमों में हम सेफ नहीं है, पुलिस महकमे में ही महिलाएँ सेफ नहीं है, और तो कहाँ जाएँगे हम लोग।
कॉर्पोरेट में नौकरियाँ करने जाते हैं, हम सेफ़ नहीं है। राजनीति करने जाते हैं, हम सेफ़ नहीं है। खेलने जाते हैं, हम सेफ़ नहीं है। कहाँ जाएँ? अरे घर में बैठे तो हम सेफ़ नहीं है, हमारे घर में घुस घुस के हमें गैंग रेप किया जाता है। तो ये सरकार किस चीज़ के लिए है? तो मैं तो आप लोगों के माध्यम से, आप लोगों से सबसे पहले हाथ जोड़ के विनती करना चाहूँगी। आप लोगों ने जो काम किया है, बहुत सराहनीय कदम है। कृपया इस चीज़ को दबने ना दें, आप लोग इसे आगे उठाइए। और सबसे बड़ी बात तो मैं सारी महिलाओं से एक आह्वान करना चाहूँगी, सारी बेटियों से आह्वान करना चाहूँगी, बहन मंडासा मार लो। ई बाप ने बचाने वाले कोई बचे नहीं है, अपनी सुरक्षा अपने आप सुनिश्चित करनी पड़ेगी, अपना आंदोलन अपने आप लड़ना पड़ेगा। और अगर सरकार में कहीं भी थोड़ी बहुत संवेदनशीलता बाकी है या हमें अभी भी इंसान के तौर पे अगर हमें ट्रीट किया जाता है तो कृपया इस चीज़ को सीबीआई को सौंपा जाए, इस जाँच को सीबीआई को सौंपा जाए, क्योंकि यहाँ तो कुछ नहीं होने वाला है। ना यहाँ संदीप सिंह का कुछ हुआ, ना ब्रजभूषण शरण का कुछ हुआ, और इस प्रिंसिपल का भी कुछ हो जाए तो आप लोग भी यही हैं और मैं भी यही हूँ। कुछ नहीं होने वाला इसके साथ भी। ये बेटियाँ उसी तरीके से हम लोग कहते हैं ना, दो एक साल में, तीन एक साल में ऐसी घटनाएँ हो जाती हैं। ऐसे सम, सोच के हम ये घटना को भी भूल जाएँगे, फिर एक और घटना याद आएगी हमें, फिर हम सोचेंगे एक घटना तो वहाँ पे भी हुई थी, जींद में भी ऐसी, उचाना में भी हुई थी। और सबसे बड़ी बात, हमें इस बात को लड़ाई को लड़ना पड़ेगा, क्योंकि मुझे लगता है राजनीतिक लोगों के तो जमीर वैसे ही खत्म हो चुके हैं, आज तक कोई भी नहीं बोला। इस मामले पर आज तक कोई भी नहीं बोला। मुझे लगता है उनको तो ये हम लोग भेड़ बकरियाँ वैसे ही नज़र आते और आप लोगों का कि आप लोग इस लड़ाई को कृपया आप लोग लड़ें, प्रेस के साथ ही जो आप लोग लड़, लड़ रहे हैं आगे भी लड़ें।
करवानी चाहिए उसके बारे में आप उनको सहयोग करना चाहिए। वहाँ की वो बेटी है और वो डिप्टी सीएम है वहाँ से।
वैसे तो जी हरियाणा की बेटी सारे ही हरियाणा की होती है, अपना जो गाम राम है, समाज है।
जी जी सरकार के अंदर उनका डिप्टी सीएम है उनका इतना बड़ा ओहदा है तो जी।
हाँ जी हाँ जी, नहीं मैं उसी बात पे आ रही हूँ। वैसे तो हरियाणा एक ऐसा समाज है जहाँ हम कहते हैं भाई दी बेटी सबकी सीर की होती है, और हमने वैसा देखा भी है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं, सरकार में बैठे हुए लोग हैं, जो सरकार के नुमाइंदे हैं, जो सरकार की पहली लिस्ट में आते हैं। माननीय डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब से मैं कहूँगी वो भी किसी के भाई होंगे, वो भी किसी के बेटे होंगे, और कल को उनके घर पे भी कोई बेटी जन्म लेगी या उनके वो भी किसी के बाप बनेंगे। तो इतनी संवेदनशीलता रखें कि ये बात देखें धरातल पे आके कि हमें कैसा फील हो रहा है, क्योंकि सबके घर में हो रहा है।
सोनिया जी।
तो कोई और करके देख ले आम इंसान कुछ ऐसा घिनौनी हरकत, पाँच मिनट के अंदर आप जेल में ना मिले तो।
सोनिया जी हर गवर्नमेंट सेक्टर में सरकार की हिदायत अनुसार महिला उत्पीड़न के लिए एक कमेटी गठित की जाती है। तो उस कमेटी में महिलाएँ भी होती हैं, महिलाएँ टीचर भी उसका एक पार्ट होती है। क्या कहीं आपको लगता नहीं कि महिलाओं में भी संवेदनशीलता खत्म होती जा रही है? यदि वो उस मामले को उसी लेवल पे ट्रीट करते, उसकी कहीं उनका सोल्यूशन करते तो निश्चित तौर पे ये इतना बड़ा और बड़ा मामला नहीं होता।
क्या जी, आप बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं। अक्सर पड़ोसी की आग हमें आग नज़र नहीं आती है जब तक वो हमारे घर में नहीं लगती है। तो संवेदनशीलताएँ तो सबकी ही खत्म हुई हुई हैं और अगर महिलाओं की, महिला टीचरों की स्कूल में संवेदनशीलता होती तो ये मामला यहाँ तक पहुँचता ही नहीं था। उन्होंने ये समझ के इग्नोर किया, हमें क्या ये किसी और की बेटियाँ हैं। लेकिन बेटी तो सबकी बेटी होती है और अक्सर आग अपने घर में भी पड़ोस से लगती है। जिन बड़े बड़े स्कूलों में इन टीचर्स की बेटियाँ पढ़ती हैं, जो ये महिला टीचर या बाकी टीचर हैं, आपको क्या लगता है वो सुरक्षित है वहाँ पे? और शिकायत पेटी या जो भी कमेटी गठन हुई है, किस महकमे में एक्टिव है? किसी भी महकमे में कोई भी जो ये कमेटी बनी है, मुझे एक महकमा गिना दो जहाँ ये एक्टिव हो। कहीं पे जब मुख्यमंत्री खट्टर साहब एक ऐसे आदमी को बचाने में लगे हुए हैं जिसके ऊपर सही में इल्ज़ाम साबित हो चुके हैं तो आपको क्या लगता है कि ऐसी कोई कमेटी का कोई रेलेवेंस या अस्तित्व बाकी होगा प्रदेश में?
होगा कोई एक एग्जांपल कहीं।
देखिए जी, मैंने आप लोगों के माध्यम से ये रिपोर्ट पढ़ी थी और
नहीं ये ऑन रिकॉर्ड है या कैसे है जो आप बता रहे
जी, मैंने पढ़ी है, मेरे पास इस चीज़ का कोई आ, ये नहीं है, मैंने मतलब मेरे पास सबूत नहीं है इस समय कोई भी। मैं जाऊँगी अभी उचाना जाऊँगी, आज ही जाऊँगी और कल भी मैं उचाना में ही हूँ। मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगी कि इन चीज़ों के तथ्य तक पहुँचा जाए। और सबसे बड़ी बात है कि हम एक सुसाइड को सोचें या दो सुसाइड को सोचें, पचास बच्चियाँ सामने, एक के बयान हो चुके हैं और सारे बच्चे लगभग माइनर हैं। इससे बड़ा क्या हमें प्रूफ चाहिए कि हम लोग किस तह तक जाएँगे? क्या या फिर हम इस प्रूफ का वेट करेंगे कि और दो चार पाँच दस ऐसे एग्ज़ाम्पल सामने आए कि सुसाइड हुए हैं, क्योंकि सामने बच्चियाँ आके बोल चुकी हैं।
सोनिया जी अगर देखा जाए होगा उन्होंने जिस तरह से आँखें बंद कर
साहब, मैं आरोप नहीं लगा रही हूँ, एक के बयान हो चुके हैं, जज के सामने बयान हो चुके हैं, ये सा, साबित बात है, आरोप नहीं लगा रही हूँ। आरोपों के तहत पे आरोप, जब भी मुझे कहा गया था कि मैं संदीप सिंह उस छेड़छाड़ मंत्री पे आरोप लगा रही हूँ, वो बात भी तय हुई, वो बात भी खुद कोर्ट ने माना कि उसने गलत किया है। ये भी एक के बयान इन बच्चियों के हो सक हो चुके हैं। इन 40-50 बच्चियों में से कोई भी किसी पॉलिटिकल घराने से नहीं आती है, किसी का भी किसी भी तरीके से कोई राजनीतिक बैकग्राउंड नहीं है कि वो राजनीति करने के लिए या फ़ेमस होने के इस तरीके के लिए इस तरीके की कोई बात कर रही हैं। तो वो बड़े आम से घर से बड़े लोअर मिडिल क्लास फैमिलीज़ की बच्चियाँ हैं वो।
नहीं वहाँ अदर स्टाफ भी।
जी, मैं उसी बात पे आ रही हूँ। तो उनकी नॉलेज में होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, लेकिन अदर स्टाफ पे अभी तक कोई एक्शन नहीं हुआ। कमाल की बात यह है कि वो जो का तो बना हुआ है, कोई भी सस्पेंशन नहीं हुआ है, कोई भी और कार्रवाई नहीं हुई है। बात इस समय इस नाकाम सरकार की है जो डबल टायर सरकार स्टेट में चल रही है। महिलाओं को इन्होंने भेड़ बकरी से ज्यादा या एक ऑब्जेक्ट।